सड़क हाथसे में उत्तरप्रदेश के रहने वाले दो लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है मा और बेटे की मौत से परीजनों का रो रोकर बुरा हाल है आपको बता दे कि नगर के मेरट करनाल मार्ग पर अपनी भावी और पांच वर्ष भतीजे को लेकर वापस लोट रहा बाइक सवार ट्रक की चपेट में आगया जिसमें मा बेटे की दर्दनाक मौत हो गई जबकि बाइक चला रहा है युवक भी गंभी रूप से घायल हो गया सूचना पर मौके पर पहुँची पुलिस ने मृतक मा बेटे के शव को कबजे में लेकर पोस्ट मौतम के लिए भेज दिया है और ट्रक को हिरासत में लेकर वैधानिक कारेवाई शुरू कर दी है दरहसल पूरा मामला सदर कोतवालिक शेतर सित शुगर मिल के पास मेरट करनाल मार्क का है जहां मेरट जनपत के कसबा सरधना निवासी दानिश अपनी भावी सल्मा और अपने पांच वर्ष भतीज आयान को शामली में किसी बाल रोग विशेशक के चिकित्सक के पास उसे दवाई दिलाने के लिए आया हुआ था बताय जा रहा है कि जब वे अपने घर वापिस लोट रहा था तो मेरट करनाल मार्क से गुजर रहे एक बजरी से भरे ट्रक की चपेट में उसकी बाई का गई जिसमें ट्रक ने मा बेटे को कुचल दिया और उनकी घटना स्थल पर ही दर्दनाक मौत हो गई जबकि मृतका का देवर भी गंभीर रूप से घायल हो गया सुचना पर मौके पर पहुँचे पुलिस ने मृतक मा बेटे के शव को कबजे में लेकर पॉस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है जबकि आरोपी ट्रक चालक का कुछ पता नहीं चल पाया पुलिस ने ट्रक को हिरासत में लेकर वैधानी कारिवाई शुरू कर दी है जबकि आरोपी ट्रक का करे देले लेकर वैधानी कि रेकर देला कर दंडम में लेकर द्रक चालक का कारिवाई बालाइद असर फंजिए कि वह रहे चालक कर देले में लेकर वालक का कुछ। झाल झाल ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल पराना एंड जोती गारण आजे बीडी बैंकोट्स एंटर्प्राइब